नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू study news. आज हम इस वीडियो में Nile River या नील नदी के बारे में बात करेंगे, जो Africa में बहने वाली विश्व की सबसे लंबी नदी है, जिसकी लंबाई 6600 किलोमीटर है। इस नदी को मिस्र का वरदान भी कहा जाता है। तो जानेंगे इस नदी के बारे में, सो लेट्स स्टार्ट। ये Africa में बहने वाली विश्व की सबसे लंबी नदी है, जो Victoria झील से निकलकर सहारा मरुस्थल के पूर्वी भाग को पार करती हुई उत्तर में भूमध्य सागर में जाकर मिलती है। ये भूमध्य रेखा के निकट भारी वर्षा वाले क्षेत्रों से निकलकर दक्षिण से उत्तर क्रमशः Uganda, Ethiopia, Sudan और मिस्र से होकर बहते हुए काफ़ी लंबी घाटी बनाती है, जिसके दोनों ओर की भूमि पतली पट्टी के रूप में दिखाई देती है। ये पट्टी संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल है। नील नदी की घाटी एक संकरी पट्टी सी दिखती है, जिसके अधिकांश भाग की चौड़ाई 16 किलोमीटर से अधिक नहीं है। कहीं-कहीं तो इसकी चौड़ाई 200 मीटर से भी कम है। नील नदी की कई सहायक नदियां हैं, जिसमें श्वेत नील और नीली नील नदी मुख्य हैं। ये नदी अपने मुहाने पर 180 किलोमीटर लंबा और लगभग 240 किलोमीटर चौड़ा विशाल डेल्टा बनाती है। घाटी का सामान्य ढाल दक्षिण से उत्तर की ओर है। मिस्र की प्राचीन सभ्यता का विकास इस नदी की घाटी में ही हुआ है। इस नदी पर मिस्र देश का प्रसिद्ध Aswan dam बनाया गया है। नील नदी की घाटी का दक्षिणी भाग भूमध्य रेखा के समीप स्थित है। वहाँ भूमध्य रेखीय जलवायु पाई जाती है। यहाँ वर्ष भर ऊंचा तापमान रहता है तथा वर्ष भर वर्षा होती रहती है। वार्षिक वर्षा का औसत लगभग 212 सेंटीमीटर होता है। उच्च तापक्रम और अधिक वर्षा के कारण यहाँ भूमध्य रेखीय सदाबहार वन पाए जाते हैं। नील नदी के मध्यवर्ती भाग में सवाना जैसी जलवायु पाई जाती है, जो गर्म परंतु कुछ विषम है। यहाँ पर वर्षा की मात्रा उम्मीद से कम होती है। इस प्रदेश में सवाना नामक उष्णकटिबंधीय घास का मैदान पाया जाता है। यहाँ पाए जाने वाले वृक्ष जो गोंद देने वाले पेड़ों के कारण Sudan विश्व का सबसे बड़ा गोंद उत्पादक देश है। उत्तरी भाग में वर्षा के अभाव में खजूर, कटीली झाड़ियाँ, बबूल और मरुस्थलीय वृक्ष पाए जाते हैं। उत्तर के डेल्टा क्षेत्र में भूमध्य सागरीय जलवायु पाई जाती है, जहाँ वर्षा मुख्यतः जाड़े में होती है। तो ये थी पूरी जानकारी नील नदी के बारे में। So thanks for watching this video. Thank you.